बच्चों, आज हम काव्यांश बोध पर चर्चा करेंगे। ऐसे काव्यांश जो पाठ्य पुस्तक में संकलित नहीं है, आपने उनको अपनी पाठ्य पुस्तक में नहीं पढ़ा है, उन्हें प्रश्न पत्र में APTHIT KAVYANSH BODH के अंतर्गत परीक्षाओं में पूछा जाता है। इसलिए यह अत्यंत आवश्यक है कि प्रदत्त काव्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर उसके भावों को समझा जाए कि उस काव्यांश में केंद्रीय भाव क्या है, उसका भावबोध क्या है, किस भाव की रचना है वो। काव्यांश के केंद्रीय भाव को समझकर संभावित उत्तर लिखना आसान हो जाता है। अगर आपने केंद्रीय भाव समझ लिया किसी कविता का, कविता पढ़ते समय, काव्य का अंश पढ़ते समय अगर आप को उसकी भावानुभूति हो गई तो आप बहुत आराम से उन प्रश्नों का उत्तर लिख पाएंगे। APTHIT KAVYANSH को हल करने के लिए कुछ बातें बहुत ही आवश्यक हैं। जैसे आप ये ध्यान रखें कि उत्तर की भाषा सरल हो, स्पष्ट हो और सटीक हो। दूसरी बात, काव्यांश को आप दो तीन बार ध्यानपूर्वक पढ़ें। यदि काव्यांश समझने में कठिनाई आ रही हो तो उसे बार-बार पढ़ना चाहिए जब तक उसका मूल भाव आपकी समझ में न आ जाए। काव्यांश के नीचे प्रश्न दिए होते हैं जिनका उत्तर परीक्षाओं में आपको लिखना होता है। तो नीचे दिए गए प्रश्नों को आप धीरज के साथ पढ़िए, उसे बार-बार पढ़िए जब तक कि उसका मूल भाव आपकी समझ में न आए। और काव्यांश के नीचे दिए गए प्रश्नों को आप देखें कि किन पंक्तियों से यह प्रश्न बनाया गया है और उसका उत्तर कहाँ पर है, तो आप उन स्थलों को चुन लीजिए और जिनमें प्रश्नों के उत्तर छिपे हुए हैं और उनको रेखांकित कर लीजिए।
जिस जिस प्रश्न का उत्तर आपको मिलता जाए, आप उसको चिन्हांकित अवश्य कर लें। अस्पष्ट और सांकेतिक प्रश्नों के उत्तर जानने के लिए काव्यांश के मूल भाव को आधार बनाइए। जो काव्यांश है, उसका मूल भाव क्या है, उसकी भावभूमि क्या है, इस बात को अपने मस्तिष्क में पहले बैठा लीजिए। जब वो मस्तिष्क में बैठ जाएगी बात तो किसी प्रकार का प्रश्न अगर उस काव्यांश से आपको से पूछा जाता है तो आप उसका बड़ा सटीक उत्तर दे पाएंगे। प्रत्येक प्रश्न का उत्तर आपको अपने शब्दों में लिखना है। प्रतीकात्मक और लाक्षणिक शब्दों के उत्तर एक से अधिक शब्दों में दीजिए। ऐसा करने से आप स्पष्ट उत्तर लिख पाएंगे और वो प्रतीक भी समझ में आ जा, आ जाएंगे और लाक्षणिक शब्द जो हैं वे भी आपकी समझ में आ जाएंगे और पढ़ने वाला उसे अच्छी ढंग से समझ सकेगा। आइए एक काव्यांश के माध्यम से समझें। काव्यांश है, साक्षी है इतिहास हम ही पहले जागे हैं। साक्षी है इतिहास हम ही पहले जागे हैं, जागृत सब हो रहे हमारे ही आगे हैं। शत्रु हमारे कहाँ नहीं भय से भागे हैं, कायरता से कहाँ प्राण हमने त्यागे हैं। हैं हम ही प्रकंपित कर चुके सुरपति तक का भी हृदय, हैं हम ही प्रकंपित कर चुके सुरपति तक का भी हृदय। एक बार हे विश्व तुम गाओ भारत की विजय, एक बार हे विश्व तुम गाओ भारत की विजय। कहाँ प्रकाशित नहीं हो रहा तेज हमारा, कहाँ प्रकाशित नहीं हो रहा तेज हमारा, दलित कर चुके शत्रु सदा हम पैरों द्वारा। अरे बतलाओ तुम, बतलाओ तुम, कौन नहीं है जो हमसे हारा, पर शरणागत हुआ कहाँ कब हमें न प्यारा। बस युद्ध मात्र को छोड़कर कहाँ नहीं है हम सदैव, बस युद्ध मात्र को छोड़कर कहाँ नहीं है हम सदैव। फिर एक बार है विश्व गाओ भारत की विजय, गाओ भारत की विजय। यह है काव्यांश। अब इसमें प्रश्न है, उन प्रश्नों के साथ मैं उत्तर भी आपको बताता चलता हूं, आप भी इसको सोचिए, गहराई के साथ सोचिए। पहला प्रश्न है, पहले जागे हैं से क्या तात्पर्य है? पहले जागे हैं से क्या तात्पर्य है? पहले जागे हैं से तात्पर्य है कि भारत में ही पहले पहल जागृत की लहर आई थी।
साक्षी है इतिहास, हम ही पहले जागे हैं। इस पंक्ति से आधारित है ये, पहले जागे हैं से तात्पर्य है कि भारत में ही पहले पहल जागृत की लहर आई है और हमारे सामने और लोग जागृत हुए हैं, अन्य लोग जो हैं उनमें ज्ञान आया है, उनमें समझ आई है। दूसरा प्रश्न है, हैं हम ही प्रकंपित कर चुके सुरपति तक का भी हृदय। इस कथन से हमारी किस विशेषता का बोध होता है? ये दूसरा सवाल है, हैं हम ही प्रकंपित कर चुके सुरपत तक का भी हृदय, इस कथन से हमारी किस विशेषता का बोध होता है? इस कथन से भारतीयों के साहस और संघर्ष करने की विशेषताओं का पता चलता है। अब तीसरा प्रश्न है, उन पंक्तियों को उद्धृत कीजिए जो हमारी दयालुता और क्षमाशीलता की ओर संकेत करती हैं। तो इसी काव्यांश से वो पंक्तियाँ हमें लेनी है। तो वे पंक्तियाँ हैं, पर शरणागत हुआ कहाँ, कब हमें न प्यारा, बस युद्ध मात्र को छोड़ कहाँ हम नहीं हैं सदैव। चौथा है, भाव स्पष्ट कीजिए। बस युद्ध मात्र को छोड़ कहाँ नहीं है हम सदैव, इस पंक्ति का भाव क्या है? भाव स्पष्ट करना है आपको। तो इस पंक्ति का भाव यह है कि हम युद्ध में तो लड़ते हैं, हम युद्ध में तो लड़ते हैं, परंतु युद्ध के अलावा हमारे हृदय में दूसरों के लिए दया की भावना रहती है। ये इसका उत्तर होगा। पांचवा प्रश्न है कि विश्व को भारत का जयघोष करने के लिए क्यों कहा गया है? विश्व को भारत का जयघोष करने के लिए क्यों कहा गया है? इसके दो कारण हैं। पहला कारण है, भारत अपने शत्रुओं को युद्ध में करारी हार दे चुका है, और दूसरा, इसने सबसे पहले ज्ञान प्राप्त किया और शरणागत की रक्षा की। तो इस प्रकार से जो काव्यांश आपकी परीक्षा में आते हैं, तो काव्यांश को बड़ी बारीकी के साथ, गंभीरता के साथ पढ़ेंगे तो सारे प्रश्नों का उत्तर आपको उसी काव्यांश से मिल जाएगा। लेकिन उसी काव्यांश को उतारना नहीं है, भाषा वो नहीं होगी, भाषा आपकी होगी, लेकिन भाव जो है, मूल भाव उसी काव्यांश से होगा। आइए हम दूसरे काव्यांश के द्वारा APTHIT KAVYANSH BODH को जानें, समझें।
काव्यांश है, इतना कुछ है भरा विभव का कोश प्रकृति के भीतर। इतना कुछ है भरा विभव का कोश प्रकृति के भीतर। निज इच्छित सुख भोग सहज ही पा सकते नारी नर। सब हो सकते तुष्ट, सब हो सकते तुष्ट एक साथ सब सुख पा सकते हैं। चाहे तो पल में धरती को स्वर्ग बना सकते हैं। छिपा दिए सब तत्व, छिपा दिए सब तत्व आवरण के नीचे ईश्वर ने। छिपा दिए सब तत्व आवरण के नीचे ईश्वर ने। संघर्षों से खोज निकाला उन्हें उद्यमी नर ने। अरे ब्रह्मा से लिखा भाग्य में, ब्रह्मा से कुछ लिखा भाग्य में मनुज नहीं लाया है। अपना सुख उसने अपने भुजबल से ही पाया है। प्रकृति नहीं डर कर झुकती है, प्रकृति नहीं डर कर झुकती है कभी भाग्य के बल से, सदा हारती है वह मनुष्य के उद्यम से, श्रम जल से। अब इस काव्यांश में कुछ प्रश्न हैं जिनका उत्तर भी हम देखते हैं। पहला प्रश्न है, ईश्वर के द्वारा प्रकृति के भीतर छिपाया गया खजाना क्या है? ये पहला प्रश्न है। अब इस काव्यांश को हम देखें कि इसका उत्तर कहाँ पर है। तो इसका जो उत्तर है, ईश्वर के द्वारा प्रकृति के भीतर छिपा खजाना भोजन, स्वच्छ वायु, हरियाली, जल आदि जीवन जीने के लिए आवश्यक चीजें हैं। निज इच्छित सुख भोग सहज ही पा सकते नारी नर। सब हो सकते तुष्ट, एक साथ सब सुख पा सकते हैं। अब दूसरा प्रश्न है, ईश्वर के छिपाए कोष को मनुष्य कैसे प्राप्त कर सकता है? ईश्वर के छिपाए कोष को मनुष्य कैसे प्राप्त कर सकता है? तो देखें इसी काव्यांश में, ईश्वर के छिपाए कोष को मनुष्य अपनी भुजाओं की शक्ति और मेहनत से प्राप्त कर सकता है। संघर्षों से खोज निकाला उन्हें उद्यमी नर ने, छिपा दिए सब तत्व आवरण के नीचे ईश्वर ने। तो सब कुछ व्यक्ति जो है अपनी मेहनत से, अपनी भुजाओं की ताकत से उसे प्राप्त कर सकता है। इस काव्यांश में तीसरा प्रश्न बनता है, कवि के अनुसार उसका भाग्य क्या है? कवि के अनुसार उसका भाग्य क्या है? तो कवि के अनुसार उसका भाग्य उसकी मेहनत और बाहुबल है। उसने इसी शक्ति के बल पर धरती से लेकर आसमान तक का सफर कर लिया है। अब चौथा प्रश्न है, भाग्यवाद और शोषण किसका प्रतीक है?
भाग्यवाद और शोषण किसका प्रतीक है? तो इसका उत्तर होगा, भाग्यवाद और शोषण पाप और अस्त्र का प्रतीक है। आप इस काव्यांश को पढ़ें तो ये सारे उत्तर इसी से निकल रहे हैं। अब पांचवा प्रश्न है, अपना सुख उसने अपने भुज बल से ही पाया है का आशय स्पष्ट कीजिए। अपना सुख उसने अपने भुज बल से ही पाया है, इसका आशय क्या होगा? तो आप देखिए, मनुष्य ने अपने सुख सुविधाओं के सारे साधन अपनी ही भुजाओं की शक्ति अर्थात अथक परिश्रम से प्राप्त किया है। तो इस प्रकार काव्यांश बोध के दो उदाहरण आपके सामने प्रस्तुत किए गए और हमें पूरा विश्वास है कि आपकी समझ में आ गया है और आप इसी के अनुसार अपने घर में, अपने विद्यालय में आप और अभ्यास कर लें जिससे कि ये पूरी तरह से आपकी समझ में आ जाए।